अब देश्वा नियूज और मैं हूँ आपके साथ कुमार कॉश्ण बिहार में पुण शराब बंदी है सुबे के मुख्या के द्वारा तमाम तर है के दावे किये जाते हैं शराब बंदी को लेकर सक्ती से पालन करने की बात की जाते हैं तमाम विभागों के अधिकारी और करमचारी जो हैं सपत लेते हैं शराब न पी लेकिन आए दिन शराब को लेकर के तमाम तरके नोटंग की सामने आते रहते हैं आप भी देखते हों किस तरीके से शराब को लेकर के नए नए कारणामे सामने आते रहते हैं तसकरी के नए नए तरीके सामने आते रहते हैं इसी कड़ी में हम आपको लेकर के चलते हैं रोतास रोतास के डिरी का द्रिश्य हम आप लोगों को दिखा रहे हैं कि किस तरीके से एक सरकारी कर्मी जो है शराब के नशे में धुर सड़क पर पड़ा हुआ है और पहले इस द्रिश्य को देख लीजिए और उसकी पूरी बातो को सुन लीजिए तब हम फिर मिलते हैं और बात करते हैं शराब बंदी पर ऐ हुआ उड़ीए पुена गञेट है अन कहां मिला था यहीं मिला था दारू कहां मिल गया है अधर राम कहां घर जी जन लिए कहां घर है बलवाडी कहां नाम है रभी सर्मा नाम है कहां से पिली है कहां मिला था कि अधर में दारू कहां मिल गया था वहां धर गारू कहां मिला था इसके बाद भी आप पिदारू पिये हुए है कर दारू कहां पिये थे बता रहा है कहां पताइए कि कहां पिये थे बुड़र राजकुमार सिंगे पास है तो देखा आप यह सड़क पर पड़े हुए महानुभाव जो है वह सरकारी कर्मी है यह वही सरकारी कर्मी है जो हमेशा सपत लेते हैं कि हम शराब नहीं पियेंगे मद्य निशेद का यह सपत लेते हैं कि शराब और नसीले पदार्थों का सेवन हम नहीं करेंगे यह आम जन जीवन को जागरुप करने का काम करते हैं लेकिन खुद शराब के नसे में इस कदर धुत है कि सही से बोल नहीं पा रहे हैं जिसने इस वीडियो को बनाया है उनके द्वारा इनसे पुछा जारा है कि शराब कहां से मिली शराब कहां से खरीदा आपनी जैसे तैसे यह जवाब दे रहे हैं इन्होंने खुद का नाम भी बताया है यह खुद को रवी शर्मा naming के है का मिल गया था कि अ का मिल था जुछ अ क्यानों कुछ नाम है रभी शर्मा नाम है त्सक्रा अ कि लिए क्या मिल था दारू कहां मिल गया था? सराप बंद ऋसके बाद भी आप दारू पिये हुए है सराप बंद है, दारू कहां पिये थे? बता रहा है कहां बताईए? कहां पिये थे? बोड़ा है? खाला कि इस वीडियो का देश्मा न्यूज पुष्टी नहीं करता है लेकिन जो दिख रहा है तो सवाल तो पैदा कर रहा है तो है पूल शराबंदी पर बिहार सरकार पर और बिहार के अलागिकार्यों पर जो दावा करते हैं पूल शराबंदी तो ऐसे ही देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे हैं अब तक के लिए बस यही तक फिर मिलते हैं नय मुद्देना सरोकारों के साथ तब तक देशवा न्यूज देखते रहें अच्छा लगे तो अपना सुजहाओ देना नहीं भूलिए नमस्का सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए